Kushal Classes में आज John Rawls की जस्टिस थ्योरी के बारे में पढ़ेंगे। John Rawls 20वीं सदी का एक महत्वपूर्ण Political Philosopher है, जो सबसे ज़्यादा अपनी Theory of Justice के लिए जाने जाते हैं। इस थ्योरी में John Rawls ने कम्युनिटेरियन, लिबरल और मार्क्सिस्ट विचारों को एक मिक्स करके एक थ्योरी बनाने की कोशिश की थी। वैसे लिबरल थिंकर थे John Rawls, तो इसकी एक ऐसी थ्योरी एक मिक्स करके ऐसे बनाने की कोशिश की थी। एक लिबरल आस्पेक्ट को ही इस ढंग से पेश किया था कि उसकी मार्क्सिस्ट आस्पेक्ट या कम्युनिटेरियन आस्पेक्ट भी या इगैलिटेरियनिज्म के आस्पेक्ट भी उसमें इंक्लूड हो सके। तो देखते हैं हमारे John Rawls ने क्या कहा है। John Rawls की इस थ्योरी को हम इन पार्ट्स में बांट कर पढ़ेंगे। सबसे पहले Introduction और फिर इस थ्योरी की Features क्या-क्या है। ये थ्योरी कुछ Assumptions पे बेस्ड है। Assumptions की बात करेंगे कौन-कौन सी Assumptions, किन किन मान्यताओं पर ये थ्योरी बेस है। फिर Distributions, प्रिंसिपल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन की बात करेंगे और क्रिटिसिज्म की बात करेंगे। ये सारी बातें करने से पहले एक बात जान लें कि अपनी थ्योरी को, जस्टिस को किस ढंग से John Rawls ने पेश किया है। John Rawls का ये मानना है कि यदि primary goods को, रिसोर्सेज को यदि एक जस्ट मेथड से उनको डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाए तो जस्टिस की स्थापना की जा सकती है। अब वो किन प्रिंसिपल्स के आधार पर सबको एक जैसा बांटना भी जस्टिस नहीं होता या जस्ट मेथड नहीं होता, मेथड क्या होना चाहिए, तो वो एक किस्म से रिसोर्सेज को बांटने का मेथड ढूंढ रहा है इस थ्योरी में, और उस मेथड को यदि अप्लाई कर दिया जाए तो कहता है अगर उस मेथड को अप्लाई करके रिसोर्सेज को यदि डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाता है, एलोकेट कर दिया जाता है, तो वो जस्टिस या सोसाइटी में जस्टिस ला सकता है, कि जस्ट सोसाइटी की स्थापना की जा सकती है। John Rawls एक American Philosopher थे। Liberal perspective से हमने पहले ही बताया था कि लिबरल उदारवादी पर्सपेक्टिव से, क्योंकि दो मेन पर्सपेक्टिव है, एक Liberal perspective है या फिर मार्क्सिस्ट पर्सपेक्टिव है, या इनके ही बाद में जो नए रूप आ जाते हैं वो लिबर्टेरियन पर्सपेक्टिव आ जाता है या फिर इगैलिटेरियन पर्सपेक्टिव आ जाता है। कम्युनिटेरियन, बहुत सारे पर्सपेक्टिव हैं जो हमने थ्योरी ऑफ जस्ट इक्वलिटी की थ्योरी में भी ये समझे थे, या फिर न्याय की में भी अलग-अलग पर्सपेक्टिव हमने देखे थे। एक इसकी थ्योरी जो Procedural theory of justice है, दो तरह के जस्टिस की बात की जाती है, एक प्रोसीजरल थ्योरी और एक सब्सटेंटिव थ्योरी। सब्सटेंटिव प्रोसीजरल को हिंदी में प्रक्रियात्मक न्याय कहा जाएगा और इसको तात्विक न्याय कहा जाएगा। तो ये जो प्रोसीजरल थ्योरी है ये जो प्रक्रियात्मक न्याय की बात करती है, लिबरल आइडियोलॉजी से, Liberal perspective से, लिबरल से, लिबर्टेरियन से जुड़ी हुई है। और ये सब्सटेंसिव जो पर्सपेक्टिव है, जो तात्विक न्याय की बात करता है, ये मुख्य रूप से मार्क्सिस्ट से या फिर कम्युनिटेरियन पर्सपेक्टिव से या फिर जो इगैलिटेरियनिज्म है उनसे ये जुड़ा हुआ है। तो अब ये है क्या प्रोसीजरल थ्योरी की या प्रोसीजरल जस्टिस जो होता है वो जस्ट प्रोसेस की बात करता है कि प्रोसीजर यानी कि प्रक्रिया ऐसी बनाई जाए जो बिल्कुल न्यायपूर्ण हो, और न्यायपूर्ण प्रक्रिया बनाने के बाद यदि रिजल्ट कुछ भी रहता है उससे फिर कोई लेना देना नहीं है। वो ये मानते हैं अगर प्रक्रिया न्यायपूर्ण होगी तो न्याय स्थापित होगा, इसका मतलब हमने न्याय कर दिया। उसके बाद अगर किसी की योग्यता के आधार पर, किसी की मेहनत के आधार पर यदि डिफरेंसेस आता है, कोई ज़्यादा संपन्न हो जाते हैं, कोई पिछड़ जाते, तो वो फिर उसको अन्याय नहीं कहा जा सकता। इसी तरह की बातें हमने जब वॉल्जर की या फिर डॉर्किन की थ्योरी भी पढ़ी थी इक्वलिटी की, तो उसमें भी इसी तरह की बातें थी। वो प्रोसीजरल थ्योरी की बात करता है John Rawls. और जो सब्सटेंटिव थ्योरी की बात करते हैं वो ये कहते हैं हमने रिजल्ट देखना है, तात्विक यानी कि वास्तव में देखना है कि रिजल्ट आने के बाद इक्वलिटी आई है, जस्टिस मिला है लोगों को, नहीं मिला है। तो उसमें जस्ट प्रोसेस पर वो नहीं रुकते, प्रोसेस तो जस्ट होना ही चाहिए, लेकिन उसके साथ साथ वो बाद में जो अफर्मेटिव एक्शन की बात तो इसी में आती है, यदि कोई पिछड़ जाते हैं तो उनको ऊपर उठाने के लिए उनको विशेष सुविधाएं दी जानी चाहिए, ये सब्सटेंटिव की बात आती है। प्रोसीजर में उस तरह की बात नहीं आती। लेकिन प्रोसीजरल थ्योरी होते हुए भी John Rawls ने जो सब्सटेंटिव जो थ्योरी जिस चीज़ की बात करती है, सब्सटेंटिव सब्सटेंटिव जस्टिस जिस चीज़ की बात करता है, उसको इंक्लूड कर दिया है। जब हम इसके प्रिंसिपल पढ़ेंगे, जो दो प्रिंसिपल्स और दूसरा प्रिंसिपल दो पार्ट्स में बटा हुआ जो तीन प्रिंसिपल हैं, तो उसमें एक ये भी John Rawls इंक्लूड करता है कि जो लिस्ट प्रिविलेज्ड है, जो लिस्ट एडवांटेज्ड है, जो सबसे कम सबसे पिछड़े समाज में है, उनको ऊपर उठाने के लिए प्रयास किया जाना चाहिए, जो कि इसमें है। तो एक किस्म से ये थ्योरी कहने को तो प्रोसीजरल थ्योरी, प्रोसीजरल मेथड ही अप्लाई किया है, लेकिन जब इसका हम एनालिसिस करते तो इसने दोनों को मिक्स करने की कोशिश की है, यानी कि इस मेथड से भी, प्रोसीजरल मेथड से भी उसने सब्सटेंसिव जस्टिस एस्टेब्लिश करने की कोशिश की है। ये जब हमें समझ में आएगा, जब हम इसके प्रिंसिपल्स पढ़ेंगे क्या क्या दिए। ये कुछ किताबें हैं, ये अपनी जो है इस किताब में A Theory of Justice में उसने अपनी ये थ्योरी दी है जो 1971 में थी। इसके अलावा कुछ बुक है उसकी, Political liberalism है 1993 में, The Law of People The Idea of Public Reason Revisited 1999 में, Justice as Fairness A Restatement 2001 में। जस्टिस की डिफाइन भी ऐसे करता है कि उसको एक फेयरनेस की तरह ट्रीट करता है John Rawls. John Rawls का जो पर्पज़ था वो Theory of Justice का, वो एक well ordered society स्थापित करना चाहते थे और जो उन्होंने करने की कोशिश की भी है। अब Introduction जानने के बाद हम देखेंगे कि Features क्या क्या है इस थ्योरी के। पहली Features तो ये है जो मैंने पहले ही बताया, just distribution of primary goods. ये जो थ्योरी फोकस करती है, ये फोकस करती है कि जो primary goods हैं, जो प्राथमिक वस्तुएं हैं, जो सोशल गुड्स हैं, जिसमें राइट्स भी हैं, जिसमें जिसमें ड्यूटीज भी आ जाती हैं, जिसमें सारी चीज़ें आ जाती हैं, उनका डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो अपॉर्चुनिटी की बात आ जाती है, उन सब का डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो सही तरीके से होना चाहिए, इनकम का या वेल्थ का, सब चीज़ों का। Just distribution of primary goods, ये इसी से जुड़ा है मार्क्स की जस्टिस थ्योरी ना रॉल्स की जस्टिस थ्योरी, जो कहता है अगर ये डिस्ट्रीब्यूशन जस्ट हो गया, न्यायपूर्ण हो गया, तो फिर न्याय की स्थापना हो जाएगी। Pure procedural theory of justice, ये मैंने भी बताया कि उसकी थ्योरी जो सब्सटेंस सब्सटेंटिव और प्रोसीजरल में जो डिफरेंस बताया, तो प्रोसीजरल कैटेगरी में आती है इसकी ये theory. Based on some assumption, कुछ Assumptions पर बेस्ड है। जब इन चीज़ों को बांटना पड़ता है तो कुछ Assumptions उसने एज्यूम की हैं जो हम Assumptions में पढ़ेंगे। अगर वो Assumptions नहीं होंगी, और कई बार इसके क्रिटिसिज्म इस बात पर भी होती है कि वो Assumptions ही फुलफिल नहीं हो सकती, वो एक हाइपोथेटिकली Assumptions हैं। Follow the method of social contract theory, जो Kantian ने social contract theory अपनाई थी, और इससे पहले हॉब्स, लॉक, रूसो ने जो एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट का मेथड अपनाया था कि किस तरह से लोग मिलकर एक राज्य की स्थापना करते हैं, आपस में उनमें कैसे कॉन्ट्रैक्ट होता है कि किसको क्या राइट्स मिलेंगे, क्या ड्यूटीज़ होंगी, तो उसी तरह का एक social contract theory करता है कि लोग एक प्राइमरी स्टेज में, एक ओरिजिनल पोजीशन में वो मिलकर एक समझौता करेंगे। और समझौता किस चीज़ को लेकर करेंगे, समझौता करेंगे कि किस तरह से primary goods को कौन से मेथड से, कौन से प्रिंसिपल अप्लाई किए जाए जिससे वस्तुओं का बंटवारा किया जाए या न्याय के नियम निर्धारित किए जाए। तो social contract theory को उसने एप्लीकेबल किया है यहाँ पर। और उसने just justice as a first virtue of good society, तो गुड सोसाइटी का सबसे पहला वर्च्यू या गुण उसने जस्टिस को माना है। हालांकि उसने ये भी कहा है कि जस्टिस जो है वो नेसेसरी है, लेकिन एक गुड सोसाइटी के लिए सुफिशिएंट कंडीशन नहीं है। ये एक मिनिमम कंडीशन है, नेसेसरी कंडीशन है, लेकिन सुफिशिएंट नहीं है। गुड सोसाइटी के लिए और भी बहुत चीज़ें हैं, लेकिन उनमें सबसे ज़रूरी जस्टिस उसको माना है उसने। अब ये तो मैंने बता दिया कि उसकी Features क्या क्या है। अब किन Assumptions पे ये थ्योरी बेस्ड है जस्टिस की थ्योरी। सबसे पहला तो एक ओरिजिनल पोजीशंस की एक हाइपोथेटिकल वो एक कल्पना करता है कि एक ओरिजिनल पोजीशन में है, यानी कि मान लो कि यदि हम एग्जाम्पल देखें कि मान लो हमने ए, किसी इंस्टीट्यूशंस के या किसी सोसाइटी के हमने नियम निर्धारित करने हैं, तो नियम निर्धारित करने से पहले सारे मिलकर बैठेंगे ओरिजिनल पोजीशन में। आगे एक जो शब्द कहता है वो कहता है, ये महत्वपूर्ण है उसके इसमें, Veil of Ignorance, जिसको कहा जाता है कि अज्ञानता का पर्दा। तो इसमें ये कहता है कि जो John Rawls कहता है कि कुछ चीज़ों से अज्ञान मान मान लिया, अगर इन चीज़ों की अज्ञानता होगी तभी वो जो है कुछ अच्छे डिसीजन ले पाएंगे। जैसे कि मान लो कुछ बनानी है, कोई थ्योरी हमने बनानी है, अपने प्रिंसिपल निर्धारित करने हैं एक सोसाइटी के लोगों को, तो किस कास्ट के लिए ज़्यादा कर देंगे, पुरुषों के लिए ज़्यादा करें, महिलाओं के लिए ज़्यादा करेंगे, या फिर शिक्षित लोगों के लिए या ग्रामीणों के लिए, शहरी के लिए, तो निश्चित रूप से बायसनेस आ सकती है यदि उनको सब चीज़ों का पता है कि वो किस पोजीशन में है। यानी कि मैं बनाने बैठ गया तो निश्चित रूप से मैं अपनी कास्ट के लिए, अपने वर्ग के लिए, या अगर मैं गांव में रहता हूँ तो गांव के लिए, शहर में रहता हूँ शहर के लिए, तो उसमें ज़रूर मैं उसके पॉजिटिव यानी कि उसके फेवर में नियम बनाने की कोशिश करूँगा। तो Rawls ये कहता है कि अगर इस तरह की बात रहेगी, पहले पता होगा, तो निश्चित रूप से वो लोग जो हैं वो जो जस्ट प्रिंसिपल नहीं बना पाएंगे primary goods के डिस्ट्रीब्यूशन के लिए। तो इसने एक कल्पना की है कि ये एक महत्वपूर्ण कंडीशन है Veil of Ignorance, यानी कि उनको नहीं पता कि वो सोसाइटी में उनकी स्थिति क्या होने वाली है, कि वो अच्छी पोजीशन में होंगे या बुरी पोजीशन में होंगे, वो अमीर होंगे या गरीब होंगे, या फिर उनको जो है जिस ऊंची जाति से होंगे या नीची जाति से होंगे, महिला बनेंगे या पुरुष बनेंगे, इन बेसिक चीज़ों का उनको अपनी स्थिति का टोटली अनअवेयर, अपनी इच्छाओं का भी उनको नहीं पता, अपनी स्किल एबिलिटी से भी अनअवेयर हैं। वो वो समाज में जो भी सोशल स्टेटस है उससे अनअवेयर होंगे, जो नियम बना रहे हैं, जो लोग नियम बना रहे हैं। लेकिन फिर भी ये कहता है कि ये तो होगा, लेकिन ये नहीं है कि बिल्कुल मूर्ख होंगे, ज्ञान होंगे, फिर भी उनको इकोनॉमिक्स और साइकोलॉजी की इकोनॉमिक्स और साइकोलॉजी की उसको बेसिक नॉलेज ज़रूर होगी कि ह्यूमन नेचर क्या है और क्या चाहता है और आर्थिक नियमों का पता है, और उसके साथ साथ उनको सेंस ऑफ जस्टिस होगा, यानी कि उनमें ये सेंस होगा कि जस्टिस ये होता है, जैसे समानता स्थापित करना या इक्वल चीज़ों को बांटना जस्टिस है ये, और वो जस्टिस स्थापित करना चाहते हैं, न्याय स्थापित करना चाहते हैं। तो Veil of Ignorance में वो अपनी वांट्स से, इंटरेस्ट से, स्किल से, एबिलिटी से तो अनअवेयर हैं, लेकिन उनको इकोनॉमिक्स और साइकोलॉजी के बेसिक नियम पता है और सेंस ऑफ जस्टिस उनमें है। ये एक एजम्पशन है John Rawls की। दूसरा है Maximin principle. Maximin principle जो कहता है उसका ये कहना है कि जो मिनिमम लेवल पे, ये दो चीज़ों से, दो शब्दों से मिलकर बना है, मैक्सिमम और मिनिमम, मैक्सिमम और मिनिमम। तो इसमें यह कहता है कि जो मिनिमम लेवल पे है, जो समाज में सबसे नीचे तबके पर है, जो सबसे बुरी स्थिति में, उनको मैक्सिमम बेनिफिट देना। क्योंकि इसमें ये भय रहता है कि, क्योंकि इसमें एजम्पशन ये है कि अगर हो सकता है, क्योंकि हर एक आदमी इसमें जुआ नहीं खेलेगा, हर एक आदमी फिर इसमें ये सोचेगा हो सकता है कि तू सबसे बुरी पोजीशन में हो, हो सकता है तेरी सोशल स्टेटस लोअर हो, या तो गरीब की स्थिति में हो, या तो फिर निचली जाति में या निचले वर्ग में हो। तो इसलिए वो क्या कोशिश करेंगे ऐसे, उसमें एक एजम्पशन ये है कि वो जो मिनिमम लेवल पर है उनको मैक्सिमम बेनिफिट देने का प्रयास करेंगे। ये है have elementary knowledge of, मैंने बताया था इकोनॉमिक साइकोलॉजिकल एलिमेंट्री नॉलेज है। एक बात एजम्पशन ये कहता है कि self interested but not egoist, जो ये प्रिंसिपल बना रहे हैं व्यक्ति अपने लिए, अपने समाज के लिए, वो सेल्फ इंटरेस्टेड तो हैं लेकिन ईगोइस्ट नहीं है। तो इसका कहने का अर्थ ये है कि वो अपना फ़ायदा तो चाहते हैं, लेकिन यदि अपने फ़ायदे के साथ साथ दूसरे का दुगना फ़ायदा हो रहा हो तो इस चीज़ की उनको ईर्ष्या नहीं है। वो ये ईगोइस्ट नहीं है कि इसको ज़्यादा नहीं होना चाहिए, मेरा चाहे कम हो जाए, बल्कि उनको ये है कि मेरा भी फ़ायदा हो रहा है, उसको चाहे हो चाहे ना हो, चाहे उसका ज़्यादा भी फ़ायदा हो, उसका कोई ईर्ष्या नहीं है, कोई ईगो नहीं है इस बात की कि उसको ज़्यादा क्यों मिल रहा है। हमें सिर्फ अपनी चिंता व्यक्ति को उसकी, उनको अपना स्वार्थ, अपनी हित उसके पूरे हो रहे हैं। तो एक अजम्पशन ये है। Not ready to take risk, वो गैम्बलर नहीं होंगे इसमें, वो गैम्बल नहीं खेलेंगे, जुआ नहीं खेलेंगे। वो ये नहीं है कि एक वर्ग को बहुत ज़्यादा दे देंगे और ये जुआ खेलेंगे, हो सकता है तो इसी में आ जाओ तेरे को बहुत सारे अधिकार मिल जाए, वो ऐसा जुआ नहीं खेलेंगे, वो बिल्कुल रीजनेबल तरीके से डिसीजन लेंगे।
वो बिल्कुल कोई भी रिस्क उठाने को तैयार नहीं होंगे। वो हमेशा ये सोचेंगे कि हमेशा अपने आप को सबसे निचली स्थिति में रखेंगे और इस आधार पर जब अपने आप को रखेंगे, जो प्रिंसिपल बनाएंगे वो निश्चित रूप से वो प्रिंसिपल फेयर होंगे। तो ये Assumptions John Rawls ने रखी हैं अपनी Theory of Justice के लिए। अब तीन प्रिंसिपल्स की उसने बात की, हालांकि कुल प्रिंसिपल दो हैं, लेकिन दूसरा प्रिंसिपल जो है वो ए और बी पार्ट में बटा हुआ है। पहला प्रिंसिपल कहता है, जिसको नाम है प्रिंसिपल ऑफ Equal Liberty, यानी कि सभी को बराबर स्वतंत्रता दी जाएगी। यानी कि जब उन Assumptions को मानते हुए जब व्यक्ति primary goods के डिस्ट्रीब्यूशन के लिए या जस्टिस के लिए नियम बनाएंगे तो पहला नियम वो ये बनाएंगे कि सभी को Equal Liberty दी जाए, equal right to the most extensive basic liberty compatible with a similar liberty for others. यानी कि एक व्यक्ति को इतने वो कहेंगे कि हम आपको इतनी स्वतंत्रता देते हैं, लेकिन इतनी ही दूसरे व्यक्ति को भी दी जाएगी, यानी कि सभी को स्वतंत्रता दी जाएगी और इक्वल दी जाएगी। तो पहला प्रिंसिपल तो Rawls के अनुसार ये बनाएंगे। दूसरा प्रिंसिपल उसने कहा, हालांकि इसमें जो उसने प्रेफरेंसेस भी बात, तो प्रेफरेंसेस में बी को पहले रखता है ए से, यानी कि अगर प्रेफरेंस की बात है कि पहला नियम किसका होगा, पहला प्रेफरेंस कहने का मतलब ये है कि बाद वाले के लिए पहले वाले को सेक्रीफाइस नहीं किया जा सकता, बल्कि पहले वाले प्रेफरेंस के लिए बाद वाली प्रेफरेंस को सेक्रीफाइस किया जा सकता है। तो इसमें जब वो प्रेफरेंसेस रखता है तो सबसे पहले एक नंबर को रखता है और उसके बाद दूसरे नंबर को दो टू बी को रखता है और उसके बाद टू ए को रखता है। तो ये तीसरे नंबर पे आएगा, अगर तीन बनते हैं ये दूसरे नंबर पर आएगा। तो उसके बाद पहला तो प्रिंसिपल ऑफ Equal Liberty, दूसरे बात कहेगा वो कहेंगे जो सहमत होंगे नियम बनाते हुए इक्वलिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी प्रिंसिपल, यानी कि सभी को समान अवसर दिया जाएगा, सारे ऑफिसेज पोजीशंस सभी के लिए ओपन होंगे, फेयर इक्वलिटी होगी, यानी कि सभी को कोई भी राजनीतिक पद या सरकारी पद पद प्राप्त करने का सबको इक्वल अपॉर्चुनिटी दी जाएगी, समान अवसर दिया जाएगा। ये दो नियम एक्सेप्ट होने के बाद अब वो सोचने लगेंगे कि जो सबसे पिछड़े रह गए उनके लिए क्या किया जाए, जिसमें वो खुद को भी रख के देते हैं। तो तीसरा प्रिंसिपल जो John Rawls ने बताया अपनी थ्योरी में, वो बताया डिफरेंस प्रिंसिपल जिसको बोला जाता है कि the greatest benefit of the least advantage, जो मैक्सिमिन का अभी हमने पहले पढ़ा तो सिद्धांत यहीं पर लागू होता है कि सबसे ज़्यादा बेनिफिट फिर उसको दिया जाएगा जो लीस्ट एडवांटेज होगा।
ये बात जोड़ के John Rawls ने कम्युनिटेरियन या मार्क्सिस्ट के जो आइडियाज़ उसको भी इंक्लूड कर लिया। वो इसी बात पर फोकस करते हैं कि पिछड़े वर्गों को ऊपर उठाने का प्रयास किया जाए। तो पहले दोनों में तो उसने बिल्कुल लिबरल जो कहते हैं उस पर्सपेक्टिव की बात की है। तीसरे में लिबरल होते हुए भी उसने मार्क्सिस्ट पर्सपेक्टिव को या इगैलिटेरियनिज्म के पर्सपेक्टिव को इंक्लूड इसमें कर लिया है और ये कहा है कि जो सबसे पिछड़े होंगे उनको सबसे ज़्यादा बेनिफिट देने का प्रयास किया जाएगा। तीसरा प्रिंसिपल उसने दिया। तो ये प्रिंसिपल John Rawls ने दिए हैं। तो हमने देख लिया कि ये उस तरह का ये प्रोसीजर अपनाया है और मेथोडोलॉजी जो अपनाई है और मेथोडोलॉजी उसने यही अपनाई है कि सभी मिलकर एक कॉन्टैक्ट करेंगे और कॉन्टैक्ट करके कुछ बेसिक Assumptions को मानते हुए, जैसे Veil of Ignorance या Maximin principle को मानते हुए वो खुद primary goods के डिस्ट्रीब्यूशंस के नियम निर्धारित करेंगे। क्योंकि रॉल्स का मानना कि primary goods का यदि जस्ट डिस्ट्रीब्यूशन होता है तो वही न्याय है, वही न्याय के नियम है। और फिर उसके जो तीन नियम हमने बताए वो निर्धारित किए जाते हैं। अब इसकी क्रिटिसिज्म हर जगह से होती है, इसने सभी को इंक्लूड करने की कोशिश की, लेकिन सभी आलोचना भी है। जैसे कलेक्टिविस्ट कहते हैं कि उसने तो कैपिटलिस्ट सिस्टम को ही जस्टिफाई करने का एक नया तरीका ढूंढ लिया है। कैपिटलिस्ट सिस्टम में ओपन मार्केट की और स्टेट के मिनिमम इंटरफेयर की बात करते तो कहता है कि उसने तो एक नया रास्ता ढूंढ लिया है, एक लिस्ट एडवांटेज को मैक्सिमम बेनिफिट देने की एक बात जोड़कर उसने उसकी आलोचना से बचने की कोशिश की है और एक जस्टिफाई करने की कोशिश की है। Very difficult to identify the disadvantage group, तो ये भी बहुत मुश्किल है कि सबसे डिसएडवांटेज ग्रुप कौन सा है, ये छांटना भी आसान नहीं है। इसकी Assumptions पे तो हर एक चीज़ की आलोचना की जा सकती है। Veil of Ignorance की भी एक बहुत बड़ी आलोचना है। जैसे मार्क्सिस्ट भी कहते हैं कि without knowing the social और economic condition principle of justice can not be enacted. जब व्यक्ति को अपनी सामाजिक और आर्थिक स्थिति का पता ही नहीं होगा या समाज में क्या हो रहा है, कितने वर्ग ऊपर है कितने नीचे है, आपको समाज का पता ही नहीं समाज कैसा है, अनइक्वल है, अनइक्वलिटी है तो किस बेस पर है, कास्ट बेस पर है, क्लास बेस पर है, एजुकेशन बेस पर है, किस बेस पर है, कौन कौन से आधार पर अनइक्वलिटी है। जब आपको लोगों की आर्थिक और सामाजिक स्थिति का ही नहीं ज्ञान होगा तो आप नियम कैसे बना सकते हो। ये मार्क्सिस्ट ने आलोचना की है। Veil of Ignorance की बात है कि व्यक्ति ऐसे कैसे संभव है कि व्यक्ति को कुछ भी ना पता हो अपनी सामाजिक स्थिति का या सोशल स्थिति का, ऐसे कहाँ से नाम लेके आए, क्योंकि सोसाइटी के लोग अपने नियम बनाएंगे तो सोसाइटी में उनको पता है अपनी स्थिति का, तो एक उस आधार पर भी आलोचना की जाती है। दूसरी तरफ लिबर्टेरियन ने भी इसकी आलोचना की है, तो कलेक्टिविस्ट ने भी, मार्क्सिस्ट ने भी। लिबर्टेरियन कहते हैं कि जो तीसरा प्रिंसिपल हमने देखा था, जो जोड़ा था लिस्ट एडवांटेज के लिए मैक्सिमम बेनिफिट्स की जो बात की थी, उसका लिबर्टेरियन विरोध करते हैं। वो सिर्फ अपॉर्चुनिटी कॉन्सेप्ट तक ही रहते हैं कि Equal liberty मिलनी चाहिए और liberty, equal opportunity मिलनी चाहिए। दो ही सिद्धांतों को न्याय मानते हैं। जब तीसरा सिद्धांत जोड़ दिया तो उसने कह दिया कि ये इक्वलिटी स्थापित करने के लिए उन्होंने लिबर्टी को सेक्रीफाइस कर दिया, वो भी आलोचना करते हैं। कम्युनिटेरियंस की एथिकल न्यूट्रलिटी के आधार पर भी बिना नैतिकता के नियमों को शामिल किए आप कैसे न्याय के सिद्धांत बना सकते हैं। तो हर तरफ से इसकी आलोचना है, लेकिन फिर भी John Rawls की थ्योरी जो है वो बहुत ही ज़्यादा प्रभावशाली थ्योरी रही है जस्टिस को लेकर, जिसने मिलाने की कोशिश की है, जिसने सभी तरह के जो पिछड़े वर्ग है जो कन्वर्ज करने की कोशिश की है, लिबर्टेरियन एस्पेक्ट को भी, इगैलिटेरियनिज्म को भी और कम्युनिटेरियनिज्म को, इसने सबको मिक्स करने की कोशिश की है और एक ऐसा प्रिंसिपल्स बनाए, एक ऐसा मेथड बताने की कोशिश की है। अगर इस मेथड को अपनाया जाए तो बहुत हद तक जो है एक जस्ट सोसाइटी की स्थापना की जा सकती है। तो ये बात थी John Rawls की थ्योरी की और ये चैप्टर हमारा यहीं ख़त्म होता है। धन्यवाद।